Hello friends, welcome to SSC Maker दोस्तो हमने Railway NTPC Group D परिक्षा के लिए Crash Course से स्टार्ट कर दिये हैं और इस Crash Course में हम देखेंगे General Awareness के Previous Air के Question देखिए दोस्तो होता क्या है Railway NTPC Group D परिक्षा में लगपक 70-80% Question रिपीट करते हैं यानि Previous Air से पूछ जाते हैं दोस्तो अगर आप सारे Paper त्यार कर लेते हैं तो आपके 70-80% Question यहां से त्यार हो जाएंगे और मैं आपको बताते चलूँगी कि कौन-कौन से Question important है और कौन-कौन से Question जादे रिपीट होते हैं तो ये देखिए Crash Course का 29 वीडियो है और दोस्तो ये Railway NTPC 10 April 2016 सिर्फ थर्ड कर क्रिशन है यानि सारे Question पूछे गए हैं तो आईए देखते हैं हमारा First Question हमारा First Question है दोस्तो इन में से कौन सी एक Computer Operating System नहीं है यहाँ पर दोस्तो पूछ रहा है कौन सा नहीं है इन में से Computer Operating System तो वे क्या है? याद रखिए कर दोस्तो Next Question पर चलते हैं हमारा Next Important Question है एक परमानो की परमानो संख्या क्या होती है जिसमें 10 प्रोटोन और 11 न्यूट्रोन होते है तो दोस्तो वे क्या होती है? 10 ठीक है? दोस्तो किसी तत्व के परमानो के नाबिक में उपस्तित परमानो की संख्या को कहते हैं परमानो संख्या यानि Atomic Number और किसी परमानो के नाबिक में उपस्तित परमानो और न्यूट्रोनो की संख्या का योग उस परमानो की द्रव्यमान संख्या यानि की मास नंबर कहलाती है अगर बात करें परमानो की इलेक्ट्रोन की खोज की थी जे जे थॉम्सन ने याद रखिए का दोस्तो नास्ट केशन पर चलते हैं हमारा नेक्स्ट इम्पॉर्डन केशन है डीवीटी का पूरा नाम क्या है तो दोस्तो वह है डीजीटल बहुमुखी डिस्क ठीक है यानि कि डीजीटल वरसेटायल डिस और दोस्तो इसे समाने रूप से क्या कहा जाता है तो वह है डीजीटल वीडियो डिस्क याद रखिए का दोस्तो नास्ट केशन पर चलते हैं हमारा नेक्स्ट इम्पॉर्डन केशन है आचन में मदद करने के लिए शरीर में कौन सा एसिड पर योग किया जाता है तो दोस् समय यानि कि आमतोर पर मनुष्य में एक या दो घंटे कुत्तों में 5-6 घंटे और बिल्यों में जो है इससे कुछ जो कम अब्दी होती है उसके बाद भोजन के अवशेश क्या करते हैं छोटी आथ और बड़ी आथ से गुजरते हैं और मलत याक के दोरान भार निकाल दिय जाते हैं याद रखीगा दोस्तों नाक्स्ट क्रिशन पर चलते हैं हमारा नेक्स्ट इंपॉडन क्रिशन है कुडन कुलम परमानो उर्जब प्लान कहां इस्तित है तो दोस्तों वह है तब मिलनाडो में याद रखीगा नाक्स्ट क्रिशन पर चलते हैं हमारा नेक्स्ट इ है आरे भट चीक हैं दोस्तों भारत का पहला उग्रे था आरे भट और यह उन्निस अप्राल 1975 को सोवे संग द्वारा अंतरिक्ष में शोड़ा गया था और इसका नाम जो है महान करनी तक गया आरे भट के नाम पर रखा गया था और इसके पांस दिन बाद जो है काम करना बंद कर दिया गया था याद रखिये का दूस्तों इसने किया था आरे भट ने पांस दिन के बाद जो है काम करना बंद कर दिया था नास्ट क्रिशन पर चलते हैं हमारा नेक्स्ट इ क्षिशन है दोस्तों निम्लिकित में से किस जोड़े के पास अपर बर्थ है तो दोस्तों वह है मीना और हरी ठीक है नेक्स्ट क्षिशन पर चलते हैं हमारा नेक्स्ट इम्पॉर्डन क्षिशन है 2014-15 की सर्वस्रेस्ट महीला क्रिक्ट के लिए M.A. चिंदबरम ट्रॉफिय स से किसको संबानित किया गया था तो दोस्तों उनका नाम क्या है मिताली राज ठीक हैं दोस्तों अपार्ट फॉर्म विराट कोहली फोमर इंडिया विकेट कीपर सेयद किर्माने विल बे प्रेजेंटिट दक कोल सीके नाइडो लाइफटाइम अचीवमें अवार्ड अगर बात करें दोस्तों मिताली राज की तो मिताली राज विल बे प्रेजेंटेड में चिंद्बरम ट्रॉफी फॉर बैस्ट विमन क्रिकेटर ऑफ 2014 से 2015 इन दा सीनियर कैटेगरी वाइल दैवी का वेदिया इन दा जूनियर कैटेगरी याद रखिए कि दोस्तों नास्ट कोप आप सभी जानते होंगे याद रखिए का दोस्तों और दोस्तों ये वीडियो कैसे लगा बताइए का जरूर अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो अससी मेकर को लाइक कीजिए सब्सक्राइब करें शेयर करना बिल्कुन न भूले नेस्ट क्रिशन पर चलता है हमारा नेक्स्ट इंपॉडन क्रिशन है महाबोधी मंदिर या महान जगरती मंदिर एक बोध मंदिर है जो डैस में स्थित है तो दोस्तों वह है विहार में ठीक हैं दोस्तों महाबोधी विहार और महाबोधी मंदिर बोध गया स्थित पस्थित बोध विहार है और यूनेस क्रिशन पर चलते हैं हमारा नेक्स्ट क्रिशन है 2015 में निमलिकित में से किसकी मैटर के लिए नए स्टेट के रूप में खोच की गई थी तो वह है जॉन टेलर धातू ठीक है नेक्स्ट क्रिशन पर चलते हैं हमारा नेक्स्ट मोस्ट इंपॉर्डन क्रिशन है बारत गर्ण र राष्टपती द्वारा की जाती है ठीक है और ये कब होता है तब की जाती है जब राष्टपती को पूर्ण रूप से विश्वास हो जाए कि देश में ऐसा आर्थिक संकट बना हुआ है जिसके कारण भारत के वित्ते स्थायत्व या साख को खत्रा है याद रखिएगा दोस्तो नाक्स्ट केशिन पर चलते है हमारा नेक्स्ट मोस्ट इंपॉर्डन केशिन है रिपीटिड केशिन दुनिया का पहला माना विर्दे प्रत्यारोपन किस ने किया था तो दोस्तो वह है क्रिस्टियान बनाड ठीक है विष्ट का पहला माना विर्दे प्रत्यारोपन जो है तीन दिसंबर 1967 में ठीक है 1967 में तक्षिन अफ्रिका के केशिन टाउन शहर में क्रिस्टियान बनाड के द्वारा किया था और पूरी दुनिया में हर साल जो है दोस्तो 3500 हिर्दे प्रत्यारोपन होता है और करीब जो है दोस्तो 80,000,000 लोग है जो दिल के चतुर्थ श्रेणी के दोसे पीडित है और उन्हें नए अंगी ज़रूरत है याद रखिए कि दोस्तो Most important question है Next question पर चलते है हमारा next question है दोस्तो 2015 में निमली खित में से किसने दिल्ली में हुए 59 वे रास्टे निशाने बाजी चैंपियंशिप में 10 मीटर एर आइफल में सौन पदक जीता था 2015 की बात हो रही है दोस्तो तो वे कौन ते बताईए पैते दोस्तो अपूर्वी चंदेला ठीक है दोस्तो रियो अलम्पिक के लिए जो है क्वालिफाई कर चुकी अपूर्वी ने बहतरीन प्रदर्शन करते हुए ये पदक जीता और राज़िस्तान की अपूर्वी ने कुल दोस्तो 7.8 अंकों के साथ सौन पदक जीता याद रखिएगा दोस्तो नाक्स्ट क्रिशन पर चलते है हमारा नेक्स्ट इंपॉर्डन क्रिशन है निम्लिकित मिसे किस अंदोलन ने गोवा में पूर्दकाली राज को समात करने में मैत्पून भूमी का निभाई थी तो दोस्तो वह है गोवा मुक्ती ठीक है दोस्तो महारास्ट के सांगली में 1929 में ठीक है 1929 में जन में थे मोहन रनाडे ये कौन थे वकील थे और वे सुतंतरता सैनानी और राष्टवादी विचारक भी थे दोस्तो डी सावर कर और वीडी सावर कर इन सबसे प्रभावित थे और गोवा को अज़ादी दिलाने के लिए वे अज़ाद कोमन तक तल में शामिल हो गए और दोस्तो रनाडे जो है 1950 की शुरुआत में एक मराठी शिक्षक के रूप में गोवा पहुँच गए और महापुर्द गाली अपनी वेशिक शाषिन के खिलाब कुप्त अंदोलात्मक गती वीदियो में शामिल हो गए याद रखी का दोस्तो नास्ट केशन पर चलते है हमारा नेक्स्ट इम्पॉर्डन केशन है भारत छोड़ो अंदोलन महात्मा गांदी द्वारा कब शुरू किया गया था तो दोस्तो आप सभी जानते होंगे वे है आट अगस 1922 को ओकी नास्ट केशन पर चलते है हमारा नेक्स्ट इम्पॉर्डन केशन है लाल किला लगबग 200 वर्ष्यों के लिए भारत के मुगल समराठ का निवास इस्थान था यह किस के द्वारा बनाए गया था तो दोस्तो वे कौन थे शाह जहां आप सभी जानते होंगे दोस्तो दोस्तो खिले का जो निर्मान है पांचवे मुगल बाशा साहजा द्वारा कब करवाए गया था 1639 में और इसका निर्मान दोस्तो लाल बलवा पत्थर याने की रेड सैंड स्टोन से होने के कारण इसे लाल की लगा नाम दिया गया और महल में दोस्तो मंड़न पेक लाइन में बने हुए हैं जिसके सामने एक चोटी नहर और जलदारा बैती हैं जिसे जो है नहरे विश्रत के रूप में जाना जाता है और दोस्तों किला जो है इसमें क्या है कई संग्राले स्थित है और सबसे दाई और मशूर मोधी मज़धे स्थित है याद रखिए का दोस्तों नाक्स्ट कुशन पर चलते हैं हमारा next important question है व्रदेश्वर मंदिर शिव को समाप्रत एक हिंदो मंदिर है जो तमिल नाड़ों के भारते राज्जे में तंजापूर में स्थित है यह किसके सिंगहसन की शोबा बढ़ाने के लिए पनवाया गया था तो दोस्तों वै कोन है चोला समराच्चे ठीक है दोस्तों इसका जो निर्मान है एक हजार तीन से लेकर एक हजार दस इस्वी के बीच जो है चोल शाशक प्रतम राज राज चोल ने करवाया था और उनके नाम पर इसे जो है राज राज इश्वर मंदिर का नाम भी दिया गया यह जो है दोस्तों अपने समय के विश्व के विशालत सन रशनाव में गिना जाता है याद रखेंगा दोस्तो नास्ट कुशन पर चलते हैं और इसके रूप में जाना जाता है किसके थारेगिस्तान के दोस्तो भारत जो है भारते उक महादीप के उत्तर पश्री में भाग का एक बड़ा शुष्क शेत्र है थारेगिस्तान और ये दोस्तो 77 वर्क मील के क्या है शेत्र को कवर करता है और भारत और पाकिस्तान के बीच क्या है एक प्रकरतिक सीमा है वे बनाता है कौन थारेगिस्तान याद रखी का दोस्तों और दोस्तों ये वीडियो शेयर करना बिल्कुल न भूलें आप सभी जानते हैं शेयरिंग इस दा बेस्ट वे ओफ लर्निंग तो शेयर ज़रूर करें नाक्स्ट क्रिशन पर चलता है ह हमारा next most important question है दोस्तों ध्यान से दिखिएगा ADH का पूरा नाम क्या है फुल फॉम पूछ रहा दोस्तों क्या होती है तो वह है एंटी डायूरेटिक हार्मोन ठीक है दोस्तों इसके अलावा और भी है जैसे ADH अगर option में पूछ हैं तो महाँ पर दोस्तों ये भी हो सकता है alcohol dehydrogenase उसके बाद anti-diuretic hormone ठीक है और दोस्तों अगर पूछ सकता है ADH की फुल फॉम क्या है तो वह हो सकती है anti-diuretic hormone, automatic data handling, next दोस्तों अगर ADH फिर से पूछे तो वह बोल सकते हैं average daily hours ये सब दोस्तों क्या है ADH की फुल फॉम है option में जो भी पूछा जाए दोस्तों हम उसी पर टिक करेंगे याद रखी का answer वही होगा हमारा next question पर चलते हैं हमारा next important question है निमलिकित में से कौन सा मनुष्य का ADH होता है किस में किया जाता है तो दोस्तों वह है anthropology ठीक है इसका मतलब क्या होता है मनुष्य का ADH और मानव विग्यानी मूलत दोस्तों मनुष्य की समोची विकास तक्रिया को समझने की कोशिश करते हैं जो हजारों वश्पुरानी है और इस विशे में अनेक उपविशे भी हैं जिनमें प्रमुख है physical anthropology, cultural anthropology और पुरातत्व विग्यान ठीक है ये सब हमें मदद करते हैं मनुष्य का ADH जानने में क्याद रखिएगा दोस्तों, next question पर चलते हैं हमारा next important question है, अनिर्बन लहरी किसके साथ जुड़ा हुआ है तो दोस्तों वह है, कौन है, golfer, ठीक है golf के साथ जुड़े हुए है, ये कौन है दोस्तों, एक भारते professional golfer है और ये European, Asian और PGA Tour में खेलते हैं इसके अलावा दोस्तों, इन्हों ने जो है 2016, गिर्ष में कालीन ओलंपिक खेलों में qualify किया याद रखिएगा, अनिर्बान लहरी next question पर चलते हैं हमारा next most important question है, सबसे बड़ी मानव कोशी का कौन सी है बताईए दोस्तों, तो दोस्तों वे कोन सी है, वे है दोस्तों, ओवम ठीक है, दोस्तों मानव शरीर की सबसे बड़ी यानि largest कोशी का जो है महिलाओ के अंडाशे यानि ओवरी से निकलने वाले अंडे यानि ओवम है और दोस्तों जो तंत्रिका तंत्र है उसमें कुछ तंत्रिका यानि की नियूरोंस जो है शरीर के सबसे लंबी यानि लॉंगस्ट कोशिक आए होती है याद रखिए का दोस्तों important question है next question पर जलते हैं हमारा next important question है निम्लिकित में से किसको BCCI 12 वर्ष के किर्केटर के रूप में सम्मानित किया गया था तो अर्दर 16 की बात हो रही है दोस्तों तो वैकों ते विराट को ली ठीक है विराट को जो है दोस्तों पिसले 2 सीजन यानि कि साल 2016 और 17 और 17 से लेकर 18 के लिए जो है पोली उम्रीगर अवार्ड दिया गया था किसने BCCI ने ठीक है नाक्स्ट क्रिशिन पर जलते है हमाला नेक्स्ट इंपॉर्डन क्रिशिन है निम्लिकित में से कौन सा अशुद रख्त संचार करता है तो दोस्तों वह है पल्मोनरी धमनी ठीक है फुफुस धमनी भी कहते हैं दोस्तों इसको ठीक है पल्मोनरी धमनी को और दोस्तों ये क्या है ये जो धमनी है दोस्तों सभी धमनियों में अक्सिक्रित रुदिर यानि शुद रुदिर प्रवाइद होता है इसके अलावा ठीक हैं ये क्या करता है अशुदी रखसंचार करता है याद रखी का दोस्तो पल्मोनरी धमने नाफ्स्ट कुश्चिन पर चलते हैं हमारा नाफ्स्ट इम्पॉर्डन कुश्चिन है अगल 2015 में निमलिकित व्यक्तियों में से किसने राज्य की टाइकर एम्बैसिडर होने के लिए महारा सरकार के पिस्ताव को स्विकार किया था तो दोस्तो वह हैं अमिता बच्चन ठीक हैं दोस्तो महाराश्च के वन मंत्री सुदिर मुंक्टिवार ने बच्चन को टाइकर एम्बैसिडर बनाने का निमंतरन दिया था और वहीं उन्होंने दोस्तो 11 अगस्त को जो है इसे स्विकार किया था और दोस्तों Tiger Ambassador बनने के लिए जो है महराश्च के वन मंत्री सुदेर मुंक्टिवार का निमंतरन स्विकार कर लिया था और राजदूत बनने के बाद यह हैं उनकी शुरुबात थी याद रखेगा दोस्तों, नेक्स्ट कुरिशन पर चलते हैं हमारा नेक्स्ट कुरिशन है दोस्तों, कौन सा देश दान सायता फाउंडेशन के विश्प्रदान इंडेक्स 2015 में पहले स्थान पर रहा तो दोस्तों वह है मैं हमार याद रखेगा, नेक्स्ट कुरिशन पर चलते हैं हमारा next important question है निम्लिकित में से कौन सा प्लूटो का एक fly-by अध्यन करने के लिए प्रात्मी question के साथ शुरू किया गया था तो दोस्तो वह क्या है बताईए वह दोस्तो नए शितिज ठीक है दोस्तो यह जो है नए शितिज इंग्रिश में बोलते हैं new horizons अमेरिका शोधियान है जो हमारे सोर मंडल के बाहरी यानि बोना ग्रे जो है यम यानि के प्लूटो इसके अध्यन के लिए छोड़ा गया था और इस यान का जो प्रशेपन है 19 जनवरी 2006 को किया गया था जो 9 वर्शों के बाद 14 जुलाई 2015 को प्लूटो के सबसे नजदीश से होकर घ चीक है याद रखिएगा most important question है next question पर चलते हैं हमारा next most important question है दोस्तो repeated question है निमलिकित में से किसने 2016 मलेशिया Master Grand Prix Padminton किताब जीता है तो दोस्तों उनका नाम में PV Sindhu याद रखिएगा और दोस्तों ऐसी interesting videos और question के लिए SSC Maker को आप अपने दोस्तों के साथ like कीजिए subscribe करें and share करना बिल्कूर न भूले हर सोसर sites page पर कीजिए ताकि आपके साथ साथ दूसरों की भी help कीजिए दोस्तों next question पर चलते है हमारा next most important question है ISRO यानि ISRO का पूरा नाम क्या है तो दोस्तों वह क्या है भारतिय अंतरिक्ष अन संस्तान है जिसका मुख्याले कांपर है तो वह है बैंगलूर में स्थित और इस संस्तान में लगपक दोस्तों 17,000 करमचारी और विज्यानिक कार्यत है और संस्तान का मुख्य कार्य क्या है भारत के लिए अंतरिक्ष संबंधी तकनीक उपलब्द करवाना याद रखी का द इनका कार्यकालता दोस्तों 21 फरवरी 1947 से लेकर 15 अगस्त 1947 तक और ये कौनते दोस्तों भारत के अंतिम बैसराय इसके लावा दोस्तों इनोंने जो है 3 जून 1947 को भारत के विभाजन की गोशन की थी और 4 जुलाई 1947 को ब्रेटे संसद में भारते स्वतंदरता अधिनियम प्र जो स्वतंदरता अधिनियम है इसके द्वारा भारत को विभाजन करके भारत और पाकिस्तान इनके जो नाम थे दोस्तों भारत और पाकिस्तान नाम के क्या हुआ था दो राज्यों में बाट दिया गया और 15 अगस्त 1947 को क्या हुआ था भारत स्वतंदर हो गया याद यह प्रियोक किया था और मदुमे के इलाज में यह खोज जो है कारकरशिद्वी ती और इस महान खोज के लिए फैडरिक को जो है नॉबल पृसकार भी मिला था याद रुखी का दूस्तों इंपॉर्डटन कॉर्शन है तो दोस्तों यह थे क्रेस कोर्स में जनरल अवैनेस के प्रिविस एर के कर्शन आई होप यह वीडियो आपको पसंद आया है यह वीडियो कैसा लगा कॉमेंट बॉक्स में ज़रूर बताईएगा पसंद आया तो अपने स्टाड़ी लेजी गूप में शेयर ज़रूर करें और स्सी मेकर को लाइक सब्सक्राइब और शेयर करना बिल्कूँ न भूलें आज के लिए बस इतना ही थैंकि सो मज़ दोस्तों